सब्सक्राइब करें अमारे यूट्यूब चैनल को और प्लिक करें डल आइकॉन को हमारे याने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज मैं आपको बकरे के पाई बनाने का तरीका समझाओंगी किस तरह मज़ेदार और जायकेदार जो है वो पाई बनाये जाते हैं लेकिन इससे पहले आपने हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक करने हैं फ्रेंद और फैमिली के सथ शेयर करने और जिन्होंने मेरे चैनल स सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सकें चलिए मैं आप बताती हूं कि पाई बनाने के लिए हमें कौन से मिसालियो और अज़्दार जो हैं दरकार हैं इसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने एक बरतन में आठ बकरे के पाई ले लिया और सिम्फूद से लेकर भी साफ कर सकते हैं वैसे मैंने मार्कट से ऐसे ही लिए हो ये साफ बने बनाए पाय होते हैं इसके साथ मैं ने ये 5-6 दरमियानी साइस की प्याज लिया जिसको हमने ये लच्षदर कट कर लिया चार से 5 साबट सबस मिर्च एक चमच हल्दी चार चमच सुर्ख मिर्च के वैसे आप अपनी जरूरत के मताबग इस्तमाल कीजिएगा दो चमच नमक नमक हस्बे जाड़का एक चमच के करीब साबत गरम साला आप चाहें तो पिसा हुआ इस्तमाल कर सकते हैं और यह तीन चमच अद्रफ लसन का पेज़्ट चलिए अब देखते हैं किसको बनाते कैसे हैं आप यह देखें इसको मैं करती हूँ साइड पर यह बता हैं यह सबसे पहले आप देख लें कि मैंने जो प्रेशर कुकर है बोह आधे से जादा भालया तकरीबन यह हाम प्रेशर कुकर है जिसको मैंने पानी से भालRIA अब मैं इसकी अंदर जो है यह सारे कॉस्त leure कॉकर भात करूंगी यह मैंने पानी डालने के बाद इसके अंदर पाय एड़ कर दी है इसके बाद यह कटी हुई प्यास शामिल करेंगे हल्दी सुका धनिया पिसा हुआ नमग सुर्ख मिर्ज गरम साला और आखर में हम यह अदर लक्सन का पेस्ट है अब मैं इसको बंद करके बिसमिल्ला रफ्मान रहीं यह मैंने बंद करती है अब मैं इसको वेट पर दाऊंगी चली अब हम इसको चूले पर पकने के लिए रखते हैं यह देखें जी इसको अब हमने पकने के लिए चूले पर रख दिया है तकरीबन हम इसे 20-25 मिनट तक पकने देंगे और उसके बाद हम खोल कर चेक करेंगे यह पाए गले हैं या नहीं अब इसका पानी हुशक करते हैं पावे क्यूंके गल चुके हैं अब पानी हुशक होने के बाद हम इसमें आयल डाल कर इसको भूनेंगे फूब अच्छी तरह पाड़ी खुशक हो चुका है आम ऐसे खुले बड़तल में डालने लगी बून लीके लिए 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 डेयर कप मैंने आयल का इसमें डाला है क्योंके पावयों ने भी काफी रोगन छोड़ा है अब मैं इसको भूनती जाओंगे यह देखे है मैंने इस तरह एक हरी मिर्च लेकर उसको एक लंबा कट लगाया और उसके एक बार आप फिर एक और कट लगा ले इस तरह से आपने सारी मिर्चों को जो है वो सेंटर से कट करते जाने है यह मैं इसलिए करीं त्यूंके इसस अच्छा टेस्ट आता है इसका सालन में इस तरह फड़ी की तरह ये चार ये दिखें इस तरह अब इसी तरह आपने सारी मिर्चे काट लेनी है और अब मैं इसको हंडिया में डालूंगी अब हम इसको सालन में एब करें कि और इसको साथ साथ भूंते चाहिए जब ता अब इसको साथ हो जब भी छोड़ देगा तो हम इसमें घजबे जरूरत पानी शामिद करके शोरबा त्याद करेंगे और इसको डिशाओ कर लिया है अगर हमारी ये रेस्पी बसंद आई हो तो इसको कमेंट करें और वीडियो को लिग करें लिग देगे लिग देगे अब मैं इसे दस मिट तक पकाऊंगी और इसके बाद मैं इसे उतार नूंगी और डिशाओ करूंगी और मैं इसे जाम लिया अब इसे जाम लिया है उमीद करती हूँ कि आपको हमेशे की था हमारी ये रेस्पी पसानद आई होगी अगर हमारी ये रेस्पी आपको पसंद आई हो तो फ्रेंड जन फैमली में शेर करें जाने से पहले आपको एक इंपॉर्टन बात बताना चाART जाते हूँ कि हम ने राना अदील ऐमत के न झाल